चलिए आज हम लोग आपकी कक्षा नौ में अध्याय चार है, जिसमें दोहे शीर्षक से कुछ दोहे हैं, जिनकी रचना रहीम दास जी ने की है। आज हम लोग इसके पांचवें दोहे की व्याख्या सीखते हैं। बहुत ही सरल है, यदि आप थोड़ा सा भी ध्यान देंगे तो बात समझ में आ जाएगी। सबसे पहले इसमें आए हुए सभी शब्दों के अर्थ को जान लेते हैं, फिर व्याख्या करते हैं। ठीक है। कही, कही माने कहते हैं, रहीम रहीम दास जी, संपत्ति माने धन या वैभव, धन वैभव, सगे माने सगे संबंधी रिश्तेदार, बनत माने बन जाते हैं, बहुत माने बहुत से, और बहुरीति माने बहुत प्रकार से। विपत्ति माने होता है मुसीबत या परेशानी। कसौटी तो देखिए, कसौटी एक पत्थर होता है जिसपे सोना रगड़ के सोनार देखता है कि सही है कि नहीं, लेकिन यहाँ पे जो कसौटी है वो पत्थर नहीं है, बल्कि जो परेशानी है उसकी बात हो रही है। व्याख्या जब हम लोग करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है। जे मतलब जो, कसे मतलब खरा उतरे, पक्का उतरे, तेही माने वही, साँचे मतलब सच्चा, मीत माने मित्र या हितैषी। ठीक है, तो सभी कठिन शब्द हो गए। चलिए अब इसकी व्याख्या हम लोग करें, उसके पहले थोड़ा सा संदर्भ और प्रसंग की चर्चा कर लें। तो संदर्भ की यदि बात करें तो पहले भाग से देख लीजिएगा, वही संदर्भ पूरे दोहे के लिए होगा। ठीक है, प्रसंग बार बार बदलता है, तो चलिए प्रसंग हम लोग लिख लेते हैं। और मैं बार बार बताता हूँ कि एक ही कविता के, एक ही पद्यांश के, एक ही दोहे के हम कई प्रसंग बना सकते हैं। कोई एक हिस्सा ले लीजिए, प्रसंग बना दीजिए। जैसे यदि इसकी बात करें तो आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे और डैश डाल के लिखेंगे, प्रस्तुत दोहे में रहीम दास जी ने सच्चे मित्र की पहचान को बहुत ही सुंदर ढंग से बताया है, और आपका प्रसंग पूरा हो जाएगा। चलिए अब व्याख्या की बात करते हैं। आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे और डैश डाल के लिखेंगे प्रस्तुत दोहे में। आ जाइए काव्य पर। प्रस्तुत दोहे में रहीम दास जी कहते हैं संपत्ति, धन और वैभव, फिर अपने जोड़िए पास होने पर, पास होने पर बहुत से सगे संबंधी बहुत प्रकार से बन जाते हैं। बस एक एक शब्द पर ध्यान दीजिए, अपने आप अर्थ निकलेगा। फिर से एक बार देखिए, व्याख्या हेडिंग डालेंगे और डैश डाल के लिखेंगे प्रस्तुत दोहे में रहीम दास जी कहते हैं संपत्ति, धन, वैभव पास होने पर, पास मतलब आपके पास हो, पास होने पर बहुत से सगे संबंधी बहुत प्रकार से बन जाते हैं, लेकिन लेकिन अपने जोड़िए, लेकिन जो लेकिन जो विपत्ति रूपी कसौटी पर खरा उतरे, लेकिन जो विपत्ति रूपी कसौटी पर खरा उतरे, अर्थात जो मुसीबत में आपका साथ दे, वही आपका सच्चा मित्र होता है। और आपकी व्याख्या समाप्त हो जाएगी। कहाँ क्या कठिन है? हिंदी में तो कुछ कठिन होता ही नहीं है, या यूँ कहा जाए कि पढ़ाई में कुछ कठिन होता नहीं, बस थोड़ा सा आप ध्यान दीजिए।